नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए Jharkhand के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
सीएम Hemant ने दो सौ बावन अभ्यर्थियों को सौंपा नियुक्ति पत्र। जेपीएससी की सातवीं से दसवीं संयुक्त सिविल सेवा परीक्षा के माध्यम से अनुशंसित दो सौ बावन अभ्यर्थियों को मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने शुक्रवार को नियुक्ति पत्र सौंपा। डॉक्टर रामदयाल मुंडा कला भवन सभागार में आयोजित नियुक्ति पत्र वितरण समारोह को संबोधित करते हुए सीएम श्री सोरेन ने कहा, आज का दिन आपके लिए खुशी और संकल्प लेने का दिन है, आपको नई जिम्मेदारी मिल रही है। सीएम श्री सोरेन ने कहा, अलग राज्य बनने के बाद Jharkhand को नई दशा और दिशा देने के लिए सकारात्मक सोच के साथ पहल नहीं हुई, जिसका खामियाजा हम सभी को भुगतना पड़ रहा है। राज्य के विकास की जड़ें खोखली हो चुकी थी, इसे हरा भरा करने के साथ मजबूत करने की कोशिश लगातार कर रहे हैं। खूंटी एसडीएम को सस्पेंड करने का निर्देश। Jharkhand के सीएम हेमंत सोरेन ने खूंटी में एसडीएम के पद पर कार्यरत सैयद रियाज अहमद को सस्पेंड करने का निर्देश दिया है। आपको बता दें कि एसडीएम पर हिमाचल प्रदेश की इंजीनियरिंग के छात्रा ने यौन उत्पीड़न का आरोप लगाया है। इस मामले में थाने में प्राथमिकी दर्ज कराई गई थी। इसके बाद जांच में आरोप सही पाए जाने के बाद उन्हें हिरासत में लिया गया था। उसके बाद एसडीएम को गिरफ्तार कर जेल भेज दिया गया था। अदालत से इनकी जमानत खारिज हो चुकी है। Jharkhand में पेट्रोल सब्सिडी योजना से एक लाख से अधिक बाहर हुए। Jharkhand सरकार की ओर से शुरू की गई पेट्रोल सब्सिडी योजना से एक लाख से अधिक गरीब बाहर हो गए हैं। पेट्रोल की बढ़ती कीमतों से राहत दिलाने के लिए Jharkhand सरकार ने जनवरी में राशन कार्डधारियों को पेट्रोल पर पच्चीस रुपये प्रति लीटर सब्सिडी देने की योजना शुरू की थी। बता दें, इसके बावजूद लगातार सब्सिडी लेने वालों की संख्या घटती जा रही है। Ranchi में पेट्रोल की कीमत सौ रुपये होने के बावजूद Jharkhand में राशन कार्डधारी इस योजना का लाभ नहीं ले रहे। जनवरी में जहां पेट्रोल सब्सिडी लेने वालों की संख्या एक लाख पंद्रह हज़ार थी, वहीं जो जून में घटकर तेरह हज़ार आठ सौ चौरानवे हो गई है। सरकार ने पेट्रोल सब्सिडी योजना शुरू करने के बाद री रजिस्ट्रेशन की प्रक्रिया शुरू की है। योजना के लाभ लेने वालों को हर माह री रजिस्ट्रेशन करना है। इनको प्रत्येक माह विभागीय पोर्टल या ऐप पर जाकर री रजिस्ट्रेशन की प्रक्रिया पूर्ण करनी है। नकली खाद और बीज बेचने के आरोप में गढ़वा के दो दुकानदारों पर मामला दर्ज। गढ़वा डीसी के निर्देश पर अनियमितता को लेकर खरौंधी प्रखंड के कृष्णा बीज भंडार एवं मेहता बीज भंडार पर प्राथमिकी दर्ज की गई है। साथ ही उनका खाद बीज दुकान की लाइसेंस भी तत्काल प्रभाव से निलंबित कर दी गई है। इसके पूर्व जन शिकायत के आलोक में डीसी के निर्देश पर पदाधिकारियों की टीम द्वारा गोदाम का निरीक्षण किया गया। निरीक्षण के दौरान जिला कृषि पदाधिकारी सहित टीम में शामिल अन्य लोग द्वारा दुकानों द्वारा खाद बीज बेचने में भारी अनियमितता बरते जाने की बात सामने आई थी।
इसके बाद प्रखंड विकास पदाधिकारी खरौंधी, थाना प्रभारी खरौंधी एवं पुलिस बल द्वारा गोदाम को सील कर दिया गया था। बाबा बैद्यनाथ ऐप से ले सकेंगे श्रावणी मेले की जानकारी। कोरोना महामारी के दो साल बाद विश्व प्रसिद्ध बाबा नगरी देवघर में श्रावणी मेला का आयोजन किया जा रहा है। बता दें, श्रद्धालुओं को किसी तरह की परेशानी न हो, इसके लिए कई व्यवस्था की जा रही है। श्रद्धालुओं की सुविधा के लिए इस बार भी देवघर जिला प्रशासन द्वारा बाबा बैद्यनाथ ऐप बनाया गया है। इस ऐप के माध्यम से श्रावणी मेले से संबंधित महत्वपूर्ण सूचनाएँ, स्वास्थ्य सुविधाएँ, हेल्पलाइन नंबर समेत अन्य जानकारियाँ मिलेगी। कांवरियों की वास्तविक कतार की भी जानकारी मिलेगी। इस ऐप का लाभ लेने के लिए बार कोड स्कैन कर डाउनलोड कर सकते हैं। सीआरपीएफ के दर्जन भर जवानों को नहीं मिला अनुदान, लिखा पत्र। Jharkhand में चल रहे नक्सल विरोधी अभियान में Jharkhand पुलिस के जवानों के साथ साथ सीआरपीएफ व कोबरा बटालियन के जवान भी शामिल रहते हैं। किसी भी अनहोनी की स्थिति में Jharkhand पुलिस के जैसा ही सीआरपीएफ व कोबरा बटालियन को भी सरकारी अनुदान का लाभ मिलता है। कई ऐसे मामले सामने आए हैं जिनमें उक्त अनुग्रह अनुदान वर्षों से लंबित है। इसे देखते हुए सीआरपीएफ Jharkhand चैप्टर के आईजी राजीव सिंह ने Jharkhand सरकार के गृह सचिव राजीव अरुण एक्का को पत्र लिखकर जल्द अनुग्रह अनुदान की राशि जारी करने का आग्रह किया है। बकरीद को लेकर अलर्ट मोड पर पुलिस प्रशासन। Jharkhand में बकरीद के दौरान कड़ी सुरक्षा व्यवस्था होगी। सभी संवेदनशील क्षेत्र में सुरक्षा के कड़े इंतजाम किए गए हैं। ड्रोन व सीसीटीवी कैमरे से हर क्षेत्रों की निगरानी शुरू कर दी गई है। संदिग्धों पर नजर रखी जा रही है। सभी धार्मिक स्थलों के आसपास अतिरिक्त बल की तैनाती की गई है। राज्य में बकरीद के दौरान विधि व्यवस्था के लिए rapid action force, rapid action police, JAP, IRB, जिला बल सहित करीब पाँच हजार से अधिक बल को तैनात किया गया है। पुलिस ने अपने खुफिया तंत्र को सक्रिय कर दिया है। अमरनाथ हादसे पर Jharkhand के राज्यपाल और मुख्यमंत्री ने दुख जताया। पवित्र अमरनाथ गुफा क्षेत्र में बादल फटने के कारण हुई कई तीर्थयात्रियों के निधन पर राज्यपाल रमेश बैस ने दुख जताया है। उन्होंने कहा है, यह घटना अत्यंत दुखद व पीड़ादायी है। शोकाकुल परिजनों के प्रति मेरी गहरी संवेदना है एवं घायल तीर्थयात्रियों के शीघ्र स्वस्थ होने की ईश्वर से प्रार्थना करता हूँ। वहीं मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने भी कहा है कि पवित्र स्थल अमरनाथ गुफा क्षेत्र में बादल फटने से कई तीर्थयात्रियों के हताहत होने की दुखद खबर मिली है। परमात्मा दिवंगत आत्मा को शांति प्रदान कर शोक संतप्त परिवारों को दुख की यह विकट घड़ी सहन करने की शक्ति दे। उन्होंने घायलों के शीघ्र स्वास्थ्य लाभ की कामना की है।
पच्चीस लाख का इनामी नक्सली कमांडर गिरफ्तार। Jharkhand के गिरिडीह जिले से सुरक्षा कर्मियों ने 25 लाख रुपए के इनामी कुख्यात नक्सली कमांडर नंदलाल मांझी को गिरफ्तार करने में कामयाबी हासिल की है। नंदलाल मांझी dumka के तत्कालीन पुलिस अधीक्षक अमरजीत बलिहार सहित कई पुलिसकर्मियों एवं आधा दर्जन चुनाव कर्मियों की हत्याओं के मामले में वांटेड था। गिरिडीह के पुलिस अधीक्षक अमित रेणु ने शुक्रवार को बताया कि 25 लाख रुपए के इनामी नक्सली नंदलाल मांझी को खुखरा थाना क्षेत्र के कोडाडीह गांव से पुलिस ने गुरुवार को गिरफ्तार किया था। लालू यादव के स्वास्थ्य के लिए Jharkhand में रुद्राभिषेक। बिहार के पूर्व सीएम व राजद सुप्रीमो लालू यादव दिल्ली एम्स में इलाजरत हैं। उनकी तबीयत में सुधार है। परिजनों के मुताबिक पहले से उनके स्वास्थ्य में सुधार है, स्थिति काफ़ी बेहतर है। इधर लालू यादव के जल्द स्वस्थ होने को लेकर लोग ईश्वर से प्रार्थना कर रहे हैं। Jharkhand की राजधानी रांची के रिम्स स्थित शिव मंदिर में रुद्राभिषेक किया जा रहा है। धन्यवाद।